कई बार घुटने के अंदर कई तरह की छोटी रसोली बन जाती है, जिसको cyst बोलते हैं। ये cyst आगे की तरफ भी हो सकती है और पीछे की तरफ भी हो सकती है। अगर घुटने में पीछे की तरफ cyst है तो उसको Baker's cyst बोल सकते हैं। ये cyst घुटने के पीछे की तरफ देखी जाती है और अगर आपको घुटने के अंदर Baker's cyst है तो ये आप दूरबीन की एक छोटी सी surgery होती है जिसको आर्थ्रोस्कोपिक surgery बोलते हैं, उससे हम इसका आराम से निदान और उपचार कर सकते हैं। तो अगर आपको घुटने के अंदर किसी भी तरह की cyst बन गई है तो उसके कारण भी आपको घुटने में दर्द हो सकता है और घुटने में सूजन आ सकती है। और घुटने के अंदर कोई भी cyst हो उसको हम दूरबीन की प्रोसीजर जिसको आर्थ्रोस्कोपिक surgery बोलते हैं, उससे हम उसका जो है वो सॉल्यूशन, उसका निदान और उसका उपचार कर सकते हैं। बहुत ही कम केसेस में घुटने के अंदर कोई ट्यूमर हो उसके कारण भी सूजन आ सकती है। तो जैसा मैंने आपको बताया कि MRI एक बहुत ही अच्छी टेक्निक है और अगर आपके घुटने के अंदर छोटे से छोटा ट्यूमर या रसोली या cyst भी होता है तो वो MRI में पकड़ में आ जाता है। इसीलिए अगर आपको घुटने का ऐसा दर्द है जो लंबे टाइम से है और घुटने में ऐसी सूजन है जो लंबे टाइम से है, तो हम आपको ये रिकमेंड करते हैं कि आप एक MRI scan जो है वो ज़रूर करा के देख लें, क्योंकि इससे जो है वो छोटी से छोटी बीमारी भी पकड़ में आ जाती है।